तो Kaise hain aap Sab? आप सभी का welcome है आज की इस वीडियो में। और आज हम बात करने वाले हैं India की digital currency के बारे में। जी हाँ, India की digital currency का जो पायलट प्रोजेक्ट है वो यहाँ पे लॉन्च किया गया है फर्स्ट ऑफ नवंबर को। मतलब कल से ये जो प्रोजेक्ट है, पायलट प्रोजेक्ट, इसको लॉन्च किया गया फॉर the wholesale segment. अब जो ये डिजिटल रुपया है, जिसको आप ई रुपी भी बोल सकते हो, इससे आपको क्या बेनिफिट होने वाले हैं? और आपको पता है सीबीडीसी बहुत सारे कंट्रीज़ के जो बैंक्स हैं, सेंट्रल बैंक्स हैं, वो खुद की सीबीडीसी पे काम कर रहे हैं। खुद कुछ बैंक्स ने आ, अपने जो पायलट प्रोजेक्ट हैं वो लॉन्च भी कर दिए हैं, कुछ 2023 में करने वाले हैं और उनमें से एक India भी है। और ये जो सीबीडीसी है, सेंट्रल बैंक digital currency है, जिसको आप ई रुपया, डिजिटल रुपया भी बोल सकते हो, ये ब्लॉकचेन पर, ठीक है, क्योंकि cryptocurrency ब्लॉकचेन पे काम करती है, है ना, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पे काम करती है। तो India में फाइनली जो अभी होलसेल सेगमेंट के लिए जो है यहाँ पे प्रोजेक्ट को लॉन्च किया गया, पायलट प्रोजेक्ट को, और इसके अंदर जो है नाइन बैंक्स को भी शामिल किया गया, जिसके अंदर टॉप के कुछ बैंक्स हैं, जिसमें State Bank of India, Union Bank of India, Bank of Baroda, HDFC Bank, ICICI Bank, तो इस तरह नौ बैंक्स की लिस्ट है, है ना। और पहले दिन ही इसके अंदर काफ़ी अच्छा ट्रांजैक्शन हुआ है। और सबसे बड़ी बात, आपको पता है cryptocurrency का भी India में कोई भी Status नहीं है, बिल्कुल ना तो लीगल है ना ही इलीगल है, ना ही cryptocurrency को कोई रेगुलेशन है यहाँ पे। लेकिन ये जो सीबीडीसी है ये पूरी तरह रेगुलेटेड है, पूरी तरह India की करेंसी है और इसको रेगुलेट करेगा आरबीआई। मतलब पूरा जो कंट्रोल रहेगा ना इस डिजिटल रुपी पे, वो कंट्रोल रहेगा आरबीआई का। अब देखो, एक तरफ तो सीबीडीसी आ चुकी है, बहुत अच्छी बात है India की आ, खुद की करेंसी, digital currency, लेकिन cryptocurrency को लेके अभी आ, इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से कोई भी स्टैंड क्लियर नहीं हो रहा है। एक दिसंबर से जी ट्वेंटी समिट स्टार्ट होने वाला है, उसके अंदर डेफिनेटली जो हमारी फाइनेंस मिनिस्टर है उन्होंने भी कुछ कहा है कि जी ट्वेंटी समिट के अंदर बात की जाएगी किसके ऊपर, crypto रेगुलेशंस के ऊपर। और 2023 को लेके भी हमने पिछले कुछ टाइम में कवर किया था कि 2023 में डेफिनेटली सरकार जो है, गवर्नमेंट जो है, कोई एक्शन लेगी cryptocurrency को लेके, या तो उसको लीगल किया जाएगा या जो भी रेगुलेशंस है, ठीक है, क्योंकि कोई Status नहीं है cryptocurrency का। अब cryptocurrency से ही प्रेरित कहेंगे हम सीबीडीसी को, है ना, क्योंकि है तो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के ऊपर, और ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के ऊपर आपको पता है हज़ारों cryptocurrency है आज के टाइम में मार्केट के ऊपर, तो ब्लॉकचेन से ही सारी चीज़ें जुड़ी हुई हैं, cryptocurrency से जुड़ी हुई है। तो सीबीडीसी फाइनली India में पायलट प्रोजेक्ट लॉन्च हुआ, जल्दी ही आम लोग भी इसका यूज़ कर पाएंगे, ठीक है।
मतलब सभी के लिए ये यूजेबल हो जाएगी। और सबसे बड़ी बात, आप आज के टाइम में कहीं भी पेमेंट करते हो, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, है ना, कैश से पेमेंट करते हो, तो अब इसके साथ साथ आपको एक ऑप्शन डिजिटल रुपी का भी मिलेगा। इसके ज़रिए आप कहीं भी पेमेंट कर सकते हो। इसको आप सीधा अपने मोबाइल वॉलेट के अंदर स्टोर कर सकते हो। ना ही आपको ज़्यादा जेब में कैश रखने की ज़रूरत है। कैश बिल्कुल अगर आप नहीं भी रखोगे तो डिजिटल रुपी आपकी पूरी सॉल्यूशन कर देगा, है ना, क्योंकि कहीं भी आप इस डिजिटल रुपए से जो है पेमेंट कर पाओगे। और अभी होलसेल सेगमेंट के लिए है तो उसके बाद अब क्या होता है कि कैश आप रखते हो तो नोट क्या होते हैं, कभी-कभी क्या होता है कट जाते हैं, फट जाते हैं, तो वो बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है, है ना। तो ऐसे में आप सीधा सीधा सीबीडीसी को भी यूज़ कर पाओगे आने वाले टाइम के अंदर, और सीबीडीसी से भी जो है डिजिटल रुपया से भी जो है आप पेमेंट कर पाओगे। लेकिन सीबीडीसी के साथ साथ ज़रूरी है इंडिया का स्टैंड क्लियर हो cryptocurrency के ऊपर भी, क्योंकि सारी चीज़ें cryptocurrency से ही जुड़ी हुई हैं। सीबीडीसी आई है तो cryptocurrency को देखकर ही आई है, चाहे वो किसी भी कंट्री के कोई भी बैंक, हर बैंक जो है अपनी सीबीडीसी पे काम कर रहे हैं। तो ज़रूरी है कि cryptocurrency को भी यहाँ पे कुछ मान्य किया जाए और रेगुलेशंस लेके आए जाएं, और cryptocurrency का भी Status क्लियर होना बहुत ज़रूरी है, है ना। जिस तरह आप देख रहे हो crypto बाजार के अंदर आपको वॉलेटिलिटी देखने को मिलती है, आज crypto के प्राइसेस कहाँ हैं तो कल कहाँ हो जाते हैं, फिर परसों कहाँ हो जाते हैं। तो सीबीडीसी में आपको ऐसा कुछ नहीं देखने को मिलेगा, है ना। ये पूरी तरह रेगुलेटेड है, पूरी तरह मान्य है, और आरबीआई की तरफ से जो है यहाँ पे इसको रेगुलेट किया जाएगा। तो सीबीडीसी डिजिटल रुपया कहीं ना कहीं बहुत हेल्प करेगा। आ, जो आज के टाइम में आप देख रहे हो बहुत सारे ट्रांजैक्शंस होते हैं, कोई कैश से करता है, कोई डेबिट कार्ड, बहुत सारे ऐसे फ्रॉड्स भी होते हैं, तो उन सब से भी जो है निजात मिलेगी एक तरह से। तो कहीं ना कहीं एक अच्छा कदम है डिजिटल, जो कहते हैं ना डिजिटल, जो future of currency, crypto currency को फ्यूचर की करेंसी कहा जाता है, लेकिन ये सीबीडीसी भी फ्यूचर की करेंसी है, क्योंकि Digital Currency ही फ्यूचर की करेंसी है, है ना। आने वाले टाइम में ये नोट शायद ही आपको देखने मिले। बहुत सारे लोग कहते हैं कि cryptocurrency रिप्लेस कर देगी फिएट करेंसी को, ठीक है, ये भी एक कहीं ना कहीं मिथ है। बहुत बड़ी चीज़ हो जाएगी अगर cryptocurrency ने रिप्लेस कर दिया, और वो कभी रिप्लेस कर पाएगी या नहीं कर पाएगी ये टाइम बताएगा, है ना। लेकिन अभी फ़िलहाल बहुत बड़ी बात है कि सीबीडीसी जिस तरह से हर बैंक लेके आ रहे हैं अपनी, तो Digital Currency ही फ्यूचर की करेंसी है, और फ्यूचर की करेंसी के साथ साथ cryptocurrency का भी ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। तो जल्दी आप डिजिटल रुपए को भी यूज़ कर पाएंगे, है ना।
और डिजिटल रुपए से, डिजिटल रुपी से आप कुछ भी खरीद पाएंगे, कोई भी पेमेंट कर पाएंगे, कोई भी ट्रांजैक्शन कर पाएंगे सिर्फ अपने मोबाइल से, है ना। ईजिली, बिल्कुल कोई भी यहाँ पे झंझट नहीं है और ये बहुत अच्छा स्टेप है इंडियन गवर्नमेंट का। लेकिन cryptocurrency को लेके भी स्टैंड क्लियर हो तो वो और ज़्यादा बेटर होगा इंडिया में, है ना। तो यही कुछ चीज़ें थी डिजिटल रूपी को लेके, ठीक है। जब ये पब्लिकली लॉन्च हो जाएगा तब भी हम आपके लिए अपडेट लेके आएंगे। अभी फ़िलहाल आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना और नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम Twitter के लिंक है, वहाँ भी अपडेट आपको मिलते रहते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।